इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google Photos में एक ऑप्शन होता है लोकेशंस का। देखिए सेटिंग्स में ये ऑप्शन होता है, आप प्रोफाइल के ऑप्शन पे जाएं, यहाँ पर फ़ोटो सेटिंग्स का ऑप्शन आपको दिख जाता है। यहाँ पर होता है लोकेशन। तो लोकेशन में क्या होता है, फ़ोटो विद अ लोकेशन, यानी जिन भी फ़ोटो में लोकेशन है, देखिए बहुत सी फ़ोटोज़ होती हैं, जब आप उन्हें खींचते हैं तो आपकी कैमरे में लोकेशन ऑन होता है और वो फ़ोटो में सेट हो जाती है। तो ये फ़ोटो कहाँ पर खींची गई, मान लीजिए ये वीडियो है, कहाँ पर लिया गया, तो जिस भी इलाके में, देखिए मुंबई के जिस इलाके में ये फ़ोटो खींची गई है उस इलाके का नाम यहाँ पर दे देगा। और इस फ़ोटो को कहाँ पे ली गई तो इस पर क्लिक करेंगे आप, फिर इसके बाद ये कहाँ पे खींची गई है इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दे देगा। तो जो फ़ोटो जहाँ पर खींची गई है बस उस पर आप ऐसा क्लिक करेंगे तो ये बता देगा कि कौन सी फ़ोटो कहाँ पर खींची गई है, आप मैप में देख सकते हैं। इसके बाद लोकेशन सोर्सेस, तो ये सोर्स कैसे पता लगाता है, ये बेसिकली लैंडमार्क्स, जो भी फ़ोटो खींची गई है वहाँ पे जो लैंडमार्क होते हैं उसके हिसाब से ये अंदाज़ा लगाता है कि ये फ़ोटो कहाँ पर दी गई है। लैंडमार्क्स मीन्स उस इलाके में फेमस जगह जो भी होगी उस हिसाब से वो पता लगाता है कि ये फ़ोटो कहाँ खींची गई है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।